Hello and welcome friends, मैं हूं आकाश कोटनाला। आप देख रहे हैं computer world tips and tricks YouTube channel. दोस्तों, अगर जो आप सैमसंग यूजर हैं, सैमसंग Mobile यूज करते हैं, तो आपके Mobile में जो एप्लीकेशंस होती हैं, इन एप्लीकेशन की थीम यानी कि इनका जो आइकन है वो बिना किसी एप्लीकेशन की हेल्प से हम कैसे चेंज कर सकते हैं, अलग-अलग स्टाइलिश में कैसे हम इन्हें सेट कर सकते हैं, आज हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। सैमसंग से संबंधित या फिर ANDROID से संबंधित अन्य Tips & Tricks जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, चैनल से जुड़ सकते हैं, इन वीडियोस को देख सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको वो सब बताने वाला हूँ जिसके लिए हमें किसी भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सब करने के लिए हमारी जो ये होम स्क्रीन है, Mobile की जो होम स्क्रीन है, हमें इसे प्रेस करके रखना होगा। जैसे ही हमने इसे प्रेस करके रखा है तो आप यहाँ पर देखेंगे वॉलपेपर्स, थीम्स हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। तो हम यहाँ पर थीम्स पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हमने यहाँ पर थीम्स पर क्लिक किया, मैं आपको बता दूं कि आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए। जैसे ही हमने यहाँ पर थीम्स पर क्लिक किया तो यहाँ पर हम थीम या फिर वॉलपेपर या फिर आइकन्स यहाँ पर अपने अनुसार यहाँ पर सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आइकन्स पर क्लिक किया है तो आइकन पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखेंगे फ्री और पेड हमें यहाँ पर जो आइकन्स हैं वो यहाँ पर मिल जाते हैं। हम यहाँ पर टॉप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल पर यहाँ पर जो फ्री वाले हैं उनको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। जब हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया तो इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कई सारे जो आइकन्स हैं वो हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। जो भी आप चाहते हैं अपनी एप्लीकेशन के जो आइकन है जिस हिसाब से आप चाहते हैं उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर जो मैं इसे यहाँ पर सेलेक्ट करने वाला हूँ तो इसके बाद हमें यहाँ पर जो ये आइकन है वो यहाँ पर दिख रहे हैं, किस प्रकार से यहाँ पर हमारे Mobile पर शो होंगे वो हमें यहाँ पर दिख रहा है। इसके बाद हमें यहाँ पर नीचे डाउनलोड बटन पर क्लिक करना है। डाउनलोड बटन पर क्लिक करते ही हमारा जो आइकन पैक है ये डाउनलोड हो जाएगा। लगभग तीन से चार एम बी का ही होता है, ज़्यादा बड़ा नहीं होता। तो हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे कि ये डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद हमें यहाँ पर अप्लाई बटन इस पर क्लिक करना है। फिर से हमें यहाँ पर अप्लाई बटन इस पर क्लिक कर लेना है। अप्लाई बटन पर क्लिक करते ही हमारी जो ये थीम है यानी कि जो आइकन पैक है वो यहाँ पर सेट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे Mobile की जो एप्लीकेशंस थी उनका जो आइकन है वो यहाँ पर चेंज हो चुका है। अगर जो मैं यहाँ पर और भी एप्लीकेशन, सभी एप्लीकेशन दिखाता हूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे उनके आइकन यहाँ पर चेंज हो चुके हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, आप अपने अनुसार और भी कई सारे जो आइकन पैक है वो यहाँ पर देख सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं, यूज में ला सकते हैं।
अगर आप इन्हें डिलीट करना चाहें तो मेनू पर जाने के बाद माई स्टफ्स आप यहाँ पर जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर आइकन पर जाना है। जितने भी आपके पास यहाँ पर आइकन पैक हैं होंगे वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। आप अगर जो किसी को डिलीट करना चाहें तो आप होल्ड बटन, इन्हें होल्ड करके उसके बाद डिलीट बटन करेंगे तो जो ये आइकन पैक है ये डिलीट हो जाएगा। आप अगर जो किसी को दोबारा से अप्लाई करना चाहें तो जैसे कि मैंने डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेट किया हुआ है, मैंने जो रखा हुआ है वो मुझे अच्छा लगता है, तो आप इस प्रकार से इसे सेट कर सकते हैं। तो आशा है ये वीडियो आपके लिए यूजफुल थी। ये सब टिप्स मैंने आपको सैमसंग यूजर वालों को दिया है। आगे इसी प्रकार से सैमसंग से संबंधित और भी कई सारी वीडियोस मैं आपको देने वाला हूं, तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर जो आपके पास हमारे लिए कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है, तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर भेजिएगा, तो कहीं जाएगा नहीं। बने रहिए computer world tips and tricks YouTube channel के साथ और सीखते रहिए और देखते रहिए computer world tips and tricks YouTube channel. Thanks.